Hey friends, welcome to Indian local food. आज जो है मैं सरसों बटा माछ बनाने जा रही हूँ। ये एक बंगाली स्टाइल का मच्छी का सब्जी है। तो इसे बनाने के लिए मैंने मच्छी लिया है हाफ के जी और इसे मैं मैरिनेट करूँगी हल्दी और नमक के साथ और इसे फ्राई करूँगी। मैं हल्दी एक चम्मच लूँगी, नमक हाफ चम्मच और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो मैंने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। अभी मैं तवे में तेल को गरम करूँगी और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। तो तेल जो है वो गरम हो चुका है। अब मैं एक एक करके सभी पीसेस को डाल दूँगी और इसे जब तक कि दूसरी तरफ से अच्छी तरह से लाल ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे और दूसरी तरफ टर्न करेंगे। तो अब हम इसके मसाले को रेडी कर लेते हैं सरसों बटा माछ को बनाने के लिए। तो सरसों बटा माछ को बनाने के लिए हमें सरसों चाहिए। तो मैंने पीली सरसों का यूज़ कर रही हूँ। इसमें एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और इसमें सरसों को डाल देंगे और एक प्याज को भी काट के डाल देंगे इसमें, दो मिर्चियाँ। अब इसमें हम थोड़ा पानी देंगे और इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो जो सरसों, प्याज और मिर्चा है वो ग्राइंड हो चुके हैं। अब मैं टमाटर को भी ग्राइंड करूंगी। एक बड़े से टमाटर को लेंगे, इसे भी काट के ग्राइंडर में डाल के मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। तो टमाटर का भी पेस्ट हो चुका है। तो मच्छियाँ जो है वो अच्छी तरह से लाल हो चुके हैं दूसरी तरफ से। तो अभी हम इसे दूसरी तरफ करेंगे कि वो अच्छी तरह से पक जाए और लाल हो जाए। तो इसे मैं अच्छी तरह से फ्राई करूँगी और इसको मैं जो सरसों की जो ग्रेवी है उसमें मैं डाल दूँगी। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो हमें इस तरह से इसके कलर लाल करना है। तो ये अब हो चुके हैं, अब मैं इसे निकाल लूँगी। तो मच्छी फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसका ग्रेवी बनाएंगे। तो जो कढ़ाई है वो गर्म हो चुका है। तो जो तेल में मैंने मच्छी को फ्राई किया है उसी तेल को मैं कढ़ाई में डाल दूँगी।
और इसे थोड़ी देर के लिए गर्म होने के लिए रख दूंगी। तो पाँच फोड़न का हम इसमें डालेंगे। एक बड़े से प्याज को मैंने काटा है, उसे भी मैं डालूंगी इसमें। इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लूँगी। तो प्याज जो है वो फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसे जो मैंने जो ग्राइंड किया था सरसों, प्याज और मिर्ची, उसे मैं डाल दूंगी। साथ ही साथ लहसुन को भी। हमें अदरक का यूज़ नहीं करना है सरसों बटा में। और इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई करूंगी। थोड़ा सा हल्दी देंगे, नमक एक चम्मच, और टमाटर को जो हमने ग्राइंड किया था उसे भी डाल देंगे। और अब हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है और इसका बहुत सारा पानी भी सूख गया है। तो अब मैं इसमें एक कप पानी डालूंगी और इसमें थोड़ा सा कटे धनिया डाल के इसे थोड़ी देर के लिए उबालूंगी। उसके बाद मच्छी मच्छी को मैं इसमें डाल के इसे फिर से एक बार उबालूंगी। तो ये उबल गए हैं। अब मैं इसमें मच्छी को डाल के फिर से एक बार अच्छी तरह से उबालूंगी कि मच्छियों में अच्छी तरह से जो सरसों की ग्रेवी है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इसे मैं मिक्स कर लूँगी और थोड़ी देर के लिए इसे उबालूंगी। तो मेरा जो ग्रेवी है वो बहुत गाढ़ा हो रहा है, तो मैं इसमें और एक बार थोड़ा सा पानी दूंगी। तो हमें ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं बनाना है। तो इसे थोड़ी देर के लिए उबालेंगे जब तक अच्छी तरह से जो सरसों का जो मसाला है वो अच्छी तरह से मच्छी के साथ मिक्स हो जाए। तो अब ये हो चुका है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इसका ग्रेवी बन चुका है और सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। तो हमने इसे सर्व कर लिया है। आप गरम-गरम भात के साथ इसे खा सकते हैं। तो आज आपने हमारे वीडियो में देखा कि हमने किस तरह से बंगाली स्टाइल में सरसों बटा माछ को बनाया है। इसे हम धनिया से गार्निश करेंगे। तो इसी तरह से हमारे वीडियोस को देखते रहिए। अगर आपको हमारा कुकिंग बहुत ही अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो thank you so much आज के हमारे इस वीडियो को देखने के लिए।